हेलो एवरीवन, वेलकम बैक। तो आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे कि hooded eyes के ऊपर आप किस तरीके से आई मेकअप कर सकते हैं, किस तरीके से आपने ब्लेंडिंग करनी है एंड ये स्टेप बाय स्टेप मैं बताऊंगी कि इस आई लुक को आप कैसे इजीली क्रिएट कर सकते हैं hooded eyes के ऊपर, प्लस किस तरीके से आईलाइनर अप्लाई करना चाहिए, क्योंकि hooded eyes पर वो फोल्डिंग आती है तो उस पर लाइनर लगाना बहुत मुश्किल होता है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं कैसे करना है स्टेप बाय स्टेप। सबसे पहले कंसीलर अप्लाई कर लेंगे अपने पूरे आईलिड पर, देन उसको मैं ब्रश के हेल्प से अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी अपने पूरे आईलिड के ऊपर इस तरीके से। ब्लेंडिंग मेक श्योर करें अच्छे से करें आप, ठीक है। एंड देन उसको हम ब्लेंड होने के बाद लूज़ पाउडर के हेल्प से या कॉम्पैक्ट पाउडर के हेल्प से हम उसे सेट कर लेंगे ताकि कोई क्रीजेज ना हो, ठीक है। तो ये सारे स्टेप ज़रूर फॉलो करना जैसे मैं आपको इस वीडियो में दिखा रही हूँ। अगर आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो आप वीडियो वापस से देख सकते हैं या फिर comment सेक्शन में या फिर आईजी में आप मुझे डायरेक्ट मैसेज करके पूछ सकते हैं, ठीक है, जो भी आपका डाउट रहेगा। उसके बाद Mars का मैंने eyeshadow palette लिया है जिसका रिव्यू ऑलरेडी मेरे चैनल पे है। इनकेस अगर आपका मिस हो गया है तो लिंक मेंशन कर दूंगी, आप चेकआउट कर लेना। तो सबसे पहले एक शिमर शेड लिया है मैंने एंड जो मैंने आपको दिखाया है ना वहीं से आपने उसे अप्लाई करना है, ठीक है। इस तरीके से एक छोटा सा मैंने ब्लेंडिंग ब्रश ले लिया है, फ्लैट shader brush, उससे हमने शिमर अप्लाई किया है। एंड जो आईब्रो का आर्च है वो हमारा गाइडलाइन होगा कि कहाँ तक हमें शिमर को अप्लाई करना है। तो यहाँ तक हमें अभी शिमर को अप्लाई करना है, उसके आगे बिल्कुल भी नहीं जाना है। तो सबसे पहले यहाँ शिमर की एप्लीकेशन हम कर लेंगे। तो ये hooded eyes के लिए स्पेशली आई मेकअप है, इस तरीके से आप कर सकते हैं। उसके बाद एक इस तरीके का ब्लेंडिंग ब्रश ले लेना है जो आगे से फ्लफ़ी हो, मीडियम साइज़ का। ये व्हाट्सअप ब्यूटी का ब्रश है जो कि नंबर है आर वन ज़ीरो टू। उसमें से ये ऑरेंज काइंड ऑफ शेड लिया है मैंने। एंड सबसे पहले आईज़ को क्लोज़ करेंगे and outer corner of V पर इस तरीके से हम शिमर के साथ ब्लेंड करेंगे, क्योंकि हम जब आंखें बंद करेंगे तो ये जो हमारा फोल्ड है वो ब्लेंड नहीं हो पाएगा, ठीक है। इसके लिए आंखें बंद करके पहले ब्लेंड कर लें। उसके बाद आईज़ को ओपन करना है एंड देखना है कि कहाँ तक हमें जो हमारा रियल क्रीज है उसके ऊपर थोड़ा शेड को हम अप्लाई करेंगे एंड क्रीज अंदर तक लेके आएंगे, इन एंड आउट हम ब्लेंडिंग करेंगे। तो आप देख सकते हैं अभी वो शेड दिखाई दे रहा है। तो आंखों को क्लोज़ करके आईज़ को हम अच्छे से ब्लेंडिंग कर लेंगे, ठीक है। तो आईज़ को क्लोज़ करना है and circular motion and left right motion में आपने ब्लेंड करना है। तो आप देख सकते हैं दोनों अच्छे से ब्लेंड हो गया है एंड हमारा जो शेड है आंखें खुलने पर पूरी वो दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पर मैं इंटेंसिफाई कर रही हूँ शेड को, ठीक है, शिमर के साथ आउटर कॉर्नर ऑफ वी पर इस तरीके से। उसके बाद एक लाइट शेड ले लूँगी, स्किन शेड, स्किन कलर का, एंड उसको ब्लेंड कर लेंगे हम ऑरेंज शेड के साथ।
तो यहाँ हमारी ब्लेंडिंग अच्छी हो गई है एंड आउटर कॉर्नर वी को अगेन मैं टिपन अप कर रही हूँ, क्योंकि हमारा जो आउटर कॉर्नर ऑफ वी है वहाँ पर एक डार्क काइंड ऑफ शेड रहना चाहिए, जिससे हमारा आई मेकअप में बोलते हैं ना जान आ जाती है तो अच्छा लगता है इस तरीके से, ठीक है। कोई एक डार्कर शेड वहाँ पर होना ही चाहिए, जैसे कि डार्क ब्राउन हो गया, ब्लैक हो गया, एक डार्क ब्राउन शेड चाहिए ही होता है शिमर के साथ हमें। एंड क्रीज पर लाइट शेड होना चाहिए जो कि हमारा ट्रांजिशन शेड होता है। उसके बाद अगेन सब अच्छे से हम ब्लेंड कर लेंगे ताकि कोई हार्श लाइंस ना रहे, ठीक है। एंड जब भी आप Brushes के यूज़ करते हैं तो मेक श्योर करें आप क्लीन करें एक टावल पर, ड्राई टावल रखना है अपने पास, उससे क्लीन करें एंड देन यूज़ करें। उसके बाद लैक्मे का मैंने ये लाइनर ले लिया है एंड इस तरीके से पहले एक लाइन ड्रॉ करेंगे एंड ट्रायंगल ऐसे बनाएंगे एंड बचा हुआ जो स्पेस है उसको फिल इन कर लेंगे, ठीक है। तो बहुत ही स्लोली स्लोली हमें वर्क करना है इसी तरीके से, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो hooded eyes के ऊपर लाइनर अप्लाई करना बहुत प्रॉब्लमेटिक होता है, क्योंकि जब हम आइज़ बंद करते हैं तो वो इजीली लग जाता है, लेकिन जब ओपन करते हैं तो वो फोल्डिंग दिखाई देती है, तो ये प्रॉब्लम होता है। तो इस तरीके से आप ये फॉलो कर सकते हैं स्टेप, जिस तरीके से मैं दिखा रही हूँ आपको लाइनर कैसे अप्लाई करना है। अगर आपने इस तरीके से अप्लाई किया तो बहुत ही अच्छा you know turn out होगा आपका लाइनर एंड अच्छा लगेगा। जब आप आंखें खोलोगे तो फोल्डिंग में वो ऐसा नहीं लगेगा, जैसे आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने विंग क्रिएट किया है एंड आप देख सकते हैं मैंने आगे से थिन रखा है, थिक नहीं रखा है, इससे हमारा आई मेकअप अच्छा नहीं लगेगा लाइनर। तो इस तरीके से आप hooded eyes के ऊपर लाइनर को अप्लाई कर सकते हैं। बहुत ही ईजी है, प्रैक्टिस करते रहेंगे तो हो जाएगा। नेक्स्ट उसके बाद यहाँ पर मैं डार्क ब्राउन शेड ले रही हूँ, उसको मैं अपने लोअर लैशेस पे ब्लेंड कर लूँगी इस तरीके से एंड उसको लाइटर शेड के हेल्प से ब्लेंड करूँगी जो मैंने लास्ट ट्रांजिशन शेड अप्लाई किया था ऑरेंज को ब्लेंड करने के लिए। वाटर लाइन पर मैं ब्राउन काजल अप्लाई कर रही हूँ। फॉल्स लैशेस अप्लाई करने से पहले हमेशा लैशेस को कर्ल करना होता है, मस्करा अप्लाई करना होता है few coats upper and lower lashes पे एंड देन ही आपने एप्लीकेशन करना है फॉल्स लैशेस का।
तो आज का ये लुक hooded eyes का कंप्लीट होता है, सॉफ्ट वेरेबल वाला लुक है, peachy kind of. I hope आपको आज का ये वीडियो, ये लुक पसंद आया होगा एंड सारे स्टेप समझ में आए होंगे जैसे मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप दिखाया है, सिखाया है। अगर आपका कुछ नहीं समझ में आया है तो आप वीडियो अगेन देख सकते हैं, पॉज कर कर प्रैक्टिस कर सकते हैं कि आपने कैसे करना है।
सो, अगर आपको वीडियो थोड़ा भी हेल्पफुल लगा हो तो मेक श्योर वीडियो को लाइक ज़रूर करें, सब्सक्राइब कर ले अगर आप न्यू है मेरे चैनल पे। और भी आई लुक सीखने के लिए तो और भी आई लुक्स जल्दी आएंगे मेरे चैनल पे back to back and shorts भी मैं अपलोड करती हूँ तो देखना मत भूलना। I will see you in my next video, till then take care and bye bye.